टीवी इंडस्ट्री में दादी और मा का किरदार निभाकर लोगों से खुब सारा प्यार बठोर निवाली अभिनेत्री सरिता जोशी ने खुब नाम कमाया है। जहां ये कभी मा का करदार निभाकर खूब सारा प्यार बटोरी है तो कभी करूरदादी बनकर लोगों की बीच खूब पॉपलर हुई या अपनी दोनों ही करदार चाहे वो मा का हो या दादी का बखूबी शांदार तरीके से पदे पर उतारती हैं इसके चोलते उन्होंने दर्शिकों से खुब पॉपुलारिटी हासिल की लेकिन दोस्तों आप इनके बारे में तो सब जानते हैं पर किया आप इनके रियल लाइफ हस्बन और बेटियों के बारे में जानते हैं कि वो कौन हैं क्या करते हैं और कैसे डिखते हैं अगर आप इन सबी सवालों की जवाब जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंतक बने रहें। साथ ही अपनी फेवरेट दादी और मा का किरदार निभाने वाली अभिनेतरी सरिता जोशी के लिए आप हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें। टीवी सीरियल में मा और दादी का किरदार निभाने वाली अभिनेतरी सरिता जोशी का जन 17 अक्टूबर 1941 को महराष्ट्र में हुआ जिसके चलते इनकी पूरी पढ़ाई भी यहीं से कंप्लेट हुई। कई सूपर हेट फिर्मों के नाम शामिल है। के हस्बिन प्रोफेशन से गुजराती थीएटर डिरेक्टर हैं जिन्होंने कई गुजराती फिल्मों को डिरेक्ट किया है। लेकिन अफसोस डिरेक्टर परविन जोशी अब हमारे बीच नहीं है। इन्होंने कई सालों पहले महज 45 साल के उम्र में अपनी प्राण त्याग दिये। वहीं अगर बात करें सरिता जोशी के रियल लाइफ बेटियों के बारे में तो इनकी दोनों ही बेटिया शादी शुदा जीवन बिता रही है। जहां इनकी बड़ी बेटी केट की दवे ने रसिक दवे के साथ शादी की है और आज इस शादी से इनकी एक बेटी भी है तो वहीं अबिनेत्री सरिता जोशी की छोटी बेटी पूर्वी जोशी ने वेलेंटिन ओ फैलमन से शादी की है। जिन्होंने मेट्रो पार्क, धमाधम और हाला जैसे कई सूपरहेट सीरिल्स में काम किया। साथ इन्होंने अपने अक्टिंग करियर को आज भी बरकरा रखा है। जो हाली में आये सीरियल, हाला में एरम का करदार बाती नज़र आई थी। तो दोस्तों आपको अब इनेत्री सरिता जोशी की रियल लाइफ हस्बन और बेटों की बारे में जानकर कैसा लगा। आप हमें अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही टीवी इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी और धमाकेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें।